नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। बड़ी खुशखबरी की सूचनाएं jammu kashmir से आई। फारूक अब्दुल्ला का पेट खराब हो गया। ममता बनर्जी का पेट तो पहले से ही खराब था और भारत के तथाकथित सेकुलरिस्ट, जिनको चरमपंथी भारत में प्रवेश करने वाले इलीगल इमिग्रेंट्स बहुत अच्छे लगते थे, इसीलिए केंद्र सरकार ने जब सीएए पास किया तो उनको डर ये लगा कि इसमें मुस्लिम्स शामिल नहीं किए गए हैं और पाकिस्तान बांग्लादेश के मुस्लिम शामिल नहीं किए गए हैं, तो ये तो बड़ी खतरनाक सिचुएशन है, क्योंकि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश कभी भारत का ही हिस्सा होता था और दिमाग में ये बात चढ़ी हुई है कि भारत तो मेरी भूमि है। बहुत सारे स्टेटमेंट, बहुत सारे लीडर्स, जिनमें जावेद अख्तर भी शामिल हैं, देते ही रहते हैं। इनमें कुछ बड़े लीडर्स, हालांकि गुलाम नबी आज़ाद ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया, इस बात की खुशी है, लेकिन स्टेटमेंट देने वालों में फारूक अब्दुल्ला का स्टेटमेंट आया है और अभी संभव है कि देश में और लीडर्स जैसे जैसे ये बात फैलेगी वैसे और लीडर्स का स्टेटमेंट आएगा जिनको तुष्टिकरण की पॉलिटिक्स बहुत अच्छी लगती है। जैसे मैं आपको बताऊं, सीएए जब पास किया गया था तो इसमें कोई शक नहीं है कि सीएए में जो हिंदुस्तानी लोग जिनको भारत में आना चाहिए था, जिनको भारत में 1947 में आ जाना चाहिए था, वो लोग वहां पर रुक गए। उनके लिए दरवाजे हमेशा केंद्र सरकार ने खुले रखे थे। सिटीजनशिप एक्ट में भी उसका प्रावधान रखा गया था और कॉन्स्टिट्यूशन में भी प्रावधान रखा गया था कि ये जब वापस आएंगे तो फिर इनको नागरिकता दी जा सकती है, यानी कि ये जब भी आएंगे तो इनका स्वागत है। इस बात को ध्यान में रखते हुए ही पार्लियामेंट में बहुत सारे स्टेटमेंट्स आए और बहुत कुछ उस समय हुआ था। आप चाहे सरदार पटेल का स्टेटमेंट ले लीजिए या फिर नेहरू जी का स्टेटमेंट ले लीजिए, बहुत सारे लोगों ने गांधी जी सहित स्टेटमेंट दिए थे कि आप जब भी भारत आना चाहें तो आपका स्वागत है। लेकिन रोहिंग्यास, जिन्होंने अपने देश जहां उनका जन्म हुआ म्यांमार, वहां पर संसार की सबसे शांत प्रति शांत प्रिय समुदाय जिसको हम बौद्ध कहते हैं, बौद्ध की स्थापना भारत में हुई, भगवान बुद्ध का जन्म भारत में हुआ, विष्णु के अवतार के रूप में भगवान बुद्ध का जन्म हुआ और उन्होंने एक नया संदेश संसार को दिया, शांति का। उस संदेश को ध्यान में रखते हुए ही भारत में बौद्ध धम्म का की स्थापना हुई अशोक के द्वारा और बौद्ध धम्म को ही देश का धम्म मान लिया गया। रोहिंग्या जिन्होंने उस बौद्ध धम्म के अनुयायी जो भिक्षु होते हैं उनको परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी म्यांमार में, और इस स्थिति में म्यांमार में उन्होंने परेशान किया हिंदू समुदाय के बौद्ध पंथियों को कि बौद्धों को एक बार गुस्सा आया, और क्रोध का आलम यह था कि उन्होंने रिटेलिएशन करना, यानी कि अपने बचाव में अपनी शक्ति लगाना शुरू कर दिया। अपने बचाव में जब शक्ति लगाई तो रोहिंग्या वहां से बाहर हो गए। वहां से भागे तो बांग्लादेश और बांग्लादेश से हिंदुस्तान में प्रवेश किया और हिंदुस्तान में तो उस समय मुसलमानों के लिए बॉर्डर खुले ही हुए थे, जो चाहे सो एंट्री मार जाए, चाहे समुद्र के रास्ते से एंट्री मारे या बांग्लादेश के रास्ते से, असम के रास्ते से एंट्री मारे। और हेवन मुसलमानों के, जो रोहिंग्या मुसलमान हैं, उनके हेवन के रूप में जम्मू कश्मीर सामने आया, क्योंकि जम्मू कश्मीर को तो क्या करना था, उसको हिंदू माइनॉरिटी और मुस्लिम मेजोरिटी बनाना था, ताकि वो 1989 कर सके, ताकि वो बाद में भी जम्मू कश्मीर लद्दाख को हिंदू विहीन कर सके। इसलिए तमाम तरह के कानून वहां पर बनाए गए। उन कानूनों का परिणाम ये निकला कि लैंड टू द टिलर्स, हिंदुओं की लैंड छीनी गई और उनको बाहर किया गया। बहुत कुछ मैंने आपको बताया रोशनी एक्ट सहित बहुत सारे विषय में पहले डिस्कस कर चुका हूं। लेकिन केंद्र सरकार बदलने के बाद जब सीएए भारत में आया और खास तौर से जम्मू कश्मीर में जब आर्टिकल 370 डाइल्यूट किया गया, 35 कैपिटल ए एब्रोगेट किया गया, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 एब्रोगेट किया गया, तो वहां एक नई बात आई और केंद्र सरकार ने अब वहां पर डोमिसाइल पॉलिसी लागू कर दी। हालांकि डोमिसाइल पॉलिसी पूरे देश में लागू रहती है, जम्मू कश्मीर में भी डोमिसाइल पॉलिसी लागू कर दी। उस डोमिसाइल पॉलिसी में उन्होंने बताया सात वर्ष रहेंगे तो ऐसा होगा, पंद्रह वर्ष रहेंगे तो आपको ऐसे सिटीजनशिप वहाँ वो आ, वहाँ की निवासिता यानी कि डोमिसाइल दे दी जाएगी, और जो लोग पहले से रह रहे हैं उनको डोमिसाइल दे दी जाएगी, जो जॉब करते हैं उनको डोमिसाइल दे दी जाएगी, जो पीआरसी होल्डर्स हैं उनको डोमिसाइल दे दी जाएगी। नतीजा निकला कि देश के रहने वालों को जिनके पास ऑथेंटिकेटेड देश के लोग हैं, पहले नागरिकता, नागरिकता के बाद ही डोमिसाइल दिया जा सकता है, तो नागरिकता जिसके पास थी उसको डोमिसाइल देने की प्रक्रिया शुरू हो गई और परमानेंट रेजिडेंस सर्टिफिकेट जिसके पास था जम्मू कश्मीर का, उनको वहां पर रहने की व्यवस्था चालू हो गई। अब वहां पर आ, छटनी शुरू हुई। एक एक परिवार, एक एक घर में जब मुहिम चालू हुई कि आपको डोमिसाइल दिया जा रहा है, तो जो रोहिंग्यास थे उनके पास तो कुछ था ही नहीं, क्योंकि वो तो भारत के नागरिक भी नहीं है। और मजे की बात यह है कि वो भारत में लंबे समय से रह रहे थे, जम्मू कश्मीर उनको आश्रय दिया हुआ था। हालांकि देश के बहुत सारे राज्य और भी आश्रय दिए हुए हैं, बंगाल आश्रय दिए हुए हैं, असम में आश्रय दिया गया था, जिनके एनआरसी असम में शुरू हुई तो हमने बवाल पूरे देश में देखा ही होगा। जम्मू कश्मीर में भी एनआरसी चालू हुई और अभी जो जम्मू कश्मीर में एनआरसी डोमिसाइल के माध्यम से हो रही है तो रोहिंग्याओं के बड़े परिवार सामने आए।
एक अनुमान के अनुसार 10-12 हजार रोहिंग्यास, आपको पता है 10-12 हजार अगर आतंकी पैदा हो जाएं तो किसी भी देश को डिस्टर्ब कर सकते हैं। 10-12 हजार रोहिंग्यास जम्मू एंड कश्मीर में, ऐसा कहा जाता है, ऑफिशियली कहा जाता है कि एक 40 से 50 हजार रोहिंग्या भारत में रहते हैं, जिनमें से 30% अप्रॉक्स जम्मू कश्मीर में रहते हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर उनके लिए स्वर्ग बना हुआ था। जम्मू कश्मीर की वो नीतियां जिसमें हिंदू विहीन जम्मू कश्मीर और मुस्लिम शासन वहां पर रहे और मुस्लिम वहां पर मेजोरिटी में रहे, वही जम्मू कश्मीर के रोहिंग्यास वहां आतंक भी फैलाते रहे और बहुत कुछ करते रहे। सरकार बदलने के बाद उन्होंने चिन्हित करना शुरू किया और चिन्हित करके उनको डिपुटेशन पर भरना शुरू किया। अचानक रोहिंग्यास को पहले नोटिस दिया गया कि हम आएंगे, आप जाना चाहें तो जा सकते हैं, नहीं गए। उनको लगा कि उनको राजनीतिक प्रश्रय मिल जाएगा जम्मू कश्मीर में, फारूक अब्दुल्ला या महबूबा मुफ्ती या ऐसे बहुत सारे लोग उनके पक्ष में खड़े हो जाएंगे और वो हर बार की तरह इस बार भी बच जाएंगे, ऐसा सोचकर वो वहां रुके रहे। लेकिन केंद्र की सरकार ने एनआरसी जम्मू कश्मीर से ही शुरू कर दिया और अब रोहिंग्या, ये 10-12 हजार रोहिंग्या इसमें से कुछ को पकड़ के ले गए। ऐसा उनका कहना है कि रात में कुछ लोगों को ले गए उनकी जांच पड़ताल करने के लिए, उनको डिपिट, उनको किसी शेल्टर हाउस में रखा गया या फिर उनको किसी ऐसी जगह पर रखा गया कि वो वहाँ भारत के नागरिक नहीं हैं, तो फिर उनको डिप्यूट किया जाएगा बांग्लादेश के लिए, उनको डिप्यूट किया जाएगा म्यांमार के लिए। और म्यांमार में तो ऑलरेडी वहाँ सैनिक शासन आ चुका है और सैनिक शासन रोहिंग्यास के लिए बड़ा बुरा सपना की तरह है। हालांकि केंद्र की सरकार ने, नरेंद्र मोदी जी ने आंग सान सू की से भी वार्ता करी थी और वो रोहिंग्यास को वापस लेने को तैयार थी। अब वहां से जब रोहिंग्या चले तो चलते समय फारूक अब्दुल्ला को अपनी जमीन खसकती दिखाई पड़ी और फारूक अब्दुल्ला ने सबसे पहले स्टेटमेंट दे डाला कि भैया इंटरनेशनल कानूनों को पढ़ लीजिए, इंटरनेशनल कानूनों के तहत वो यहाँ पर आए और ऐसा वैसा रह रहे हैं और आप उनको कैसे मानवीय व्यवहार करिए। फारूक अब्दुल्ला साहब, क्या आपने मानवीय व्यवहार करवाया था 1989 में? 1989 में माताओं बहनों के साथ गलत हुआ, उनकी हत्याएं की गई, बच्चों की हत्याएं की गई, तब फारूक अब्दुल्ला और देश के सेकुलर, ये तथाकथित सेकुलर जो लोग हैं, ये कहां थे? ये ब्रिगेड आज तक नहीं बोले, एक एफआईआर दर्ज नहीं हुई थी। एक एफआईआर दर्ज हुई होती कि जम्मू कश्मीर में 1989-90 में इतना बड़ा एक्सोडस हुआ, लाखों लोग बेघर हुए, उनकी जमीनें प्रॉपर्टी कब्जा कर लिया गया और आपके मुंह से एक शब्द नहीं निकला। रोहिंग्यास को लीगली भरकर और डिप्यूट किया जा रहा है उनके देश में, तो आपको दर्द होता है। और ये वो रोहिंग्या हैं जो बॉर्डर में प्रवेश करते समय जिनको गोली मार देनी चाहिए थी।
भारत सरकार ने इनको इनवाइट नहीं किया, ये इलीगली बॉर्डर क्रॉस करके आए। और जब ये इलीगल बॉर्डर क्रॉस करके आए तो उस समय बॉर्डर पर अगर फोर्स खड़ी होती, अगर आपने आपके आप आप और आपके जो वंशज केंद्र में शासन चला रहे थे, कांग्रेस के शासन चला रहे थे, वो अगर ढिलाई न बरतते बॉर्डर पर तो इन लोगों को गोली मार देनी चाहिए थी। उस समय सीधा शूट आउट करना था, आतंकवादियों की तरह इनको शूट आउट करना था, क्योंकि ये आतंकवादी थे, ये इलीगली बॉर्डर क्रॉस करके भारत में आ रहे थे। जीवित बच गए तो साहब ये आपके मेहमान हो गए, और मर जाते तो कोई बात नहीं है। और हो सकता है कि उस समय सरकार गोली चलाती और पुलिस फोर्स गोली चलाती, सिक्योरिटी फोर्सेस गोली चलाते, तो भी आपके पेट में दर्द हो रहा होगा, होता। आज किसी को इलीगली एंट्री नहीं करने दी जा रही है, इसलिए आपके पेट में दर्द हो रहा है। और जो लोग भारत में इलीगल प्रवेश कर चुके हैं उन लोगों को बाहर भी भेजा जा रहा है, उनको उनके देश भेजा जा रहा है। अभी तो जम्मू कश्मीर से जब सरकारें इस प्रकार की बनी तो जम्मू कश्मीर से वो लोग स्वयं अपना सामान इकट्ठा करके चल दिए। वो रोहिंग्या जो कहते थे कि हम मर जाएंगे लेकिन यहां से हिलेंगे नहीं, वो उनके समर्थक जो कहते थे कि इनको निकाला नहीं जा सकता, अब इस देश में उनके लिए स्थान नहीं, उनको जाना ही होगा। सरकारों की प्रबल इच्छा शक्ति किसी भी इलीगल काम को लीगली डिप्यूट कर सकती है। ये सरकारों की शक्ति होती है, दृढ़ इच्छा शक्ति होती है। मोदी सरकार की ये जो दृढ़ इच्छा शक्ति है उसका परिणाम है कि रोहिंग्याज आज अपना सामान इकट्ठा करके कह रहे हैं कि हमें पकड़ो नहीं, हम अपने देश स्वयं चले जाएंगे, हमें डिटेंशन सेंटर मत डालो, हम अपने देश स्वयं चले जाएंगे, हमें अपने देश में जाना है। जब वो अपने देश में जाने को तैयार हैं तो हिंदुस्तान के बाकी हिस्सों में जो लोग भी इलीगली पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए हैं या संसार के किसी भी कोने से आए हैं, उनको देश छोड़कर जाना ही होगा। ममता दीदी लगातार चिल्ला रही हैं, क्योंकि जिस समय एनआरसी और सीएए का कानून आया था, ममता बनर्जी ने उसको चैलेंज किया था और मैं अपने राज्य में लागू नहीं करूंगी और ये नहीं वो नहीं, क्योंकि उनको लगता था कि वो इलीगल इमिग्रेंट्स को वहां प्रश्रय देकर और वो अपनी सरकार बार बारंबार बना लेंगी। वहां के रहने वाले लोग, यानी कि बंगाल, पश्चिम बंगाल के रहने वाले लोग भी इस अताताई शक्ति से, इस अताताई बिहेवियर से बहुत परेशान हुए होंगे। उनको लगा होगा कि अगर तुम ऐसे कर लोगी तो हिंदू जो आज भी वहां 60 टू 70 परसेंट है, उस 70 परसेंट हिंदू का क्या होगा, उस 70 परसेंट भारत में रहने वाले भारत के ओरिजिनल नागरिक का क्या होगा। बंटवारे में जब पाकिस्तान दे दिया गया था तो उस समय गलती करने वालों ने भारत में कुछ लोग रोकने दिए, और हिंदू मानसिकता ने उनको मरने नहीं दिया, क्योंकि हम सर्वे भवन्तु सुखना का फार्मूला लेकर चलते हैं और सर्वे भवन्तु सुखना ने भारत में एक बड़ी समस्या लाकर खड़ी कर दी। लेकिन आप विश्वास करिए, आज भी आप विश्वास कर सकते हैं, मोदी सरकार उसको सब ठीक कर सकती है। रोहिंग्या तो छोड़ दीजिए, भारत में रहने वाला मुसलमान भी अपने आप अपने पूर्वज ढूंढेगा और ढूंढ कर बताएगा कि मेरे पूर्वज कौन थे और गलती से मैंने ये कर लिया जो हो गया। लोगों को रोहिंग्या इसको लगा था कि सीएए के प्रोटेस्ट के दौरान शाहीन बाग जैसी घटनाएं पूरे देश में हुई, एक कम्युनिटी पूरे देश को ब्लॉक कर गई, दंगे फैलाए और अब मोदी सरकार डर गई है। डरने की वजह से रोहिंग्यास वगैरह को वो छुएगी नहीं, निकालेगी नहीं। ये उनकी गलतफहमी थी जो केंद्र सरकार इस समय दूर कर रही है कि नहीं, भारत में इलीगल इमिग्रेंट एक भी नहीं रहेगा, भारत से सबको जाना पड़ेगा, एक भी व्यक्ति भारत में इलीगली नहीं रह सकता। हमें आज की सरकार को मनोबल देना चाहिए। इस तरह के जो वीडियोस हैं, चाहे किसी का भी हो, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों में एक हिम्मत बढ़े और वो हिम्मत इस प्रकार की हो कि वो केंद्र की आज की सरकार को इस प्रकार सपोर्ट करें, या भविष्य में कोई भी सरकार बैठे तो उसको ये लगे यही काम मेरा करना चाहिए, अगर मैंने ये ना किया तो मैं सत्ता में नहीं रह सकता, सत्ता हमसे दूर चली जाएगी। ये हम सबका दायित्व बनता है कि पॉलिटिशियंस को उनकी जिम्मेदारी याद दिलाएं जिसके लिए हमने उन्हें चुना था, जिसके लिए हमने उनको बिठाया और सर आंखों पर बिठाया, वो काम बखूबी निभाएं। Thank you very much.